हेलो एवरीवन, आपका हमारे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। Welcome to my channel home science let's crack it. मैं हूं डॉक्टर वंदना गुप्ता और यहाँ पर चूँकि आज काफ़ी दिनों बाद मैं क्लास अपनी जो है ये वीडियो रिकॉर्ड कर रही हूँ और आप लोगों के साथ में शेयर करने जा रही हूँ, क्योंकि इतने दिनों से मैं नहीं शेयर कर पा रही थी। इसका रीज़न ये था कि चूँकि मेरा एक्सीडेंट हो गया था जब मैंने लास्ट वीडियो आप लोगों के साथ में फरवरी में शेयर किया था, उसके बाद ही आ, मेरा एक्सीडेंट हो गया था, जिसकी वजह से मैं लगभग एक महीने जो है बेड रेस्ट पर ही थी, जिसकी वजह से मैं आप लोगों के साथ में अपना वीडियोस को शेयर नहीं कर पाई हूँ। तो इस वजह से चूँकि मुझे पता है कि आप लोगों के साथ में वो कंटिन्यूटी मेरी नहीं बन पाई, काफ़ी दिनों से ये गैप चल रहा है, एक महीने से लगभग ज़्यादा ही हो गया है। बट अब हमारी कोशिश रहेगी कि मैं आप लोगों के साथ में आप सारे वीडियोस आपके साथ में शेयर करूं, जो कि आप फर्दर जो भी वीडियोस हैं, मतलब जो भी टॉपिक हैं वो मैं कंटिन्यू लेकर के चलूँ। अब जैसा कि आपने देखा ही होगा कि टीजीटी और पीजीटी का नोटिफिकेशन भी नया आ चुका है, तो अब आप लोग जो है अच्छे से तैयारी स्टार्ट कर दिए होंगे, उम्मीद है हमारी। तो जल्दी चलिए फिर, अब आपने तैयारी भी स्टार्ट कर दिया है, अब हम भी आ गए हैं, अब हम भी आपके साथ में रेगुलर कोशिश हमारी रहेगी कि हम जो है आपके साथ में वीडियो शेयर करते चलें। तो इसके पहले अभी तक हमने जो पढ़ा था उसमें हम विशेष आहार विधियां पढ़ रहे थे, यानी कि एंट्रल न्यूट्रिशन और पैरेंट्रल न्यूट्रिशन के बारे में हम लोगों ने डिस्कस किया हुआ था। अब जो हमारा नया टॉपिक है उसमें हम डाइट के बारे में पढ़ेंगे, जो कि डिफरेंट डिफरेंट डिजीज में, रोग में कौन-कौन सी डाइट दी जाती है और वो रोग के बारे में भी हम थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। तो आज हमारा पहला टॉपिक है ज्वर यानी कि Fever, जो कि हमारा जो सामान्य तापमान होता है शरीर का वो होता है 37 डिग्री सेंटीग्रेड। यहाँ पर आप देख रहे हो 37 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। और जो ठीक है ये सेंटीग्रेड में है। इसके अलावा फॉरेनहाइट की अगर हम बात करें तो फॉरेनहाइट में ये होता है, हाँ ये देखिए आप 37 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। और फॉरेनहाइट में बात करें तो 98.6 डिग्री फॉरेनहाइट होता है। देखिए इससे भी क्वेश्चन पूछा गया एग्जाम में, ये आया हुआ है कि जो फॉरेनहाइट में पूछा गया है कि ये जो है शरीर का तापमान जो है वो कितना होना चाहिए। तो देखिए यहाँ पर ये पॉइंट्स का भी ध्यान रखिए कि पॉइंट के बाद यहाँ पर 98.6 है, यानी कि 98.6 कंफ्यूज करने के लिए जो ऑप्शन था उसमें 96.8 पूछा गया था, ठीक है, शायद ऐसे ही कुछ ऑप्शन था, तो कंफ्यूज मत होइए, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। 37 पॉइंट डिग्री सेंटीग्रेड या फिर 98.6 डिग्री फॉरेनहाइट। तो हर एक लाइन से क्वेश्चन बनते हैं, ध्यान दीजिएगा। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। आ, तो पहले हम ज्वर के बारे में पढ़ेंगे, उसका कारण क्या है, उसका रीजन क्या है, ये हम जानेंगे।
फिर धीरे धीरे हम आगे बढ़ते चलेंगे। चलिए तो अब हम आते हैं रीजन के बारे में कि इसका रीजन क्या है ज्वर का। तो इसमें दो कारण हैं। कारण की बात करें तो दो हैं। पहला है एक तो आंतरिक कारण, आंतरिक, और दूसरा है बाह्य। मीन्स इसको हम इंग्लिश में ये भी कह सकते हैं इंटरनल, और इसको बोल सकते हैं हम एक्सटर्नल। अब इंटरनल की अगर हम बात करें, यानी कि आंतरिक कारण की बात करें, तो इसके अंदर आ जाते हैं जो एंटी और सॉरी एंटीबॉडी और एंटीजन जो क्रिया होती है, जो एक्शन होता है उनका, उसकी वजह से Fever हो सकता है, और या फिर कैंसर है इसकी वजह से हो सकता है। मतलब कि किसी भी डिजीज की वजह से अगर जो है Fever हो रहा है, ज्वर हो रहा है, तो उसको आंतरिक कारण बोलते हैं। बाह्य कारक का मतलब है कि बैक्टीरिया है या फिर जो है कवक है, इनके कारण, यानी कि जो बैक्टीरिया है, फंजाई हैं, इनके कारण अगर जो है ज्वर हो रहा है तो उसको एक्सटर्नल बोलते हैं, यानी कि बाह्य कारक बोलते हैं। तो ये हो गया कारण। अब अगर हम बाह्य कारण, बाह्य कारक के कारण ज्वर का विकास होता कैसे है, इसके कारण जो बाह्य कारक है, इसके कारण ज्वर का विकास कैसे होता है, ये हम अगर हम डिस्कस करने जा रहे हैं। ठीक है, ज्वर का विकास कैसे होता है, तो देखिए सबसे पहले क्या होगा, जो बैक्टीरिया या फिर कवक है उसका संक्रमण होगा, इन्फेक्शन होगा आपको। उसके बाद में जो आपके ब्लड में फैगोसाइट्स हैं, जो सफेद रुधिर कणिकाएं हैं, इसको मैं यहाँ पर थोड़ा सा फ्लो डायग्राम के थ्रू समझाती हूँ जिससे आपको ज्यादा समझ में आएगा। ठीक है, चलिए, तो क्या होता है, सबसे पहले जो बैक्टीरिया है, बैक्टीरिया हो गया या फिर या कवक हो गया, इसका संक्रमण होगा, मीन्स इसका इन्फेक्शन होगा, हमारे शरीर पर इन्फेक्शन हुआ। उसके बाद में क्या होगा, जो हमारे खून में फैगोसाइट्स हैं, यानी कि जो सफेद रुधिर कणिकाएं हैं, फैगोसाइट जिसने हम व्हाइट ब्लड सेल्स भी बोलते हैं, यानी कि सफेद रुधिर कणिका है, वो क्या होती हैं, क्रियाशील हो जाती हैं, एक्टिव हो जाती है। जैसे ही बैक्टीरिया या फिर कवक जो बाह्य कारक है हमारे ऊपर एक्ट वो संक्रमण करता है, यानी कि ये हमारे ऊपर जो है अटैक करता है, तो हमारे शरीर में जो भी डब्ल्यूबीसी हैं जो कि हमें बैक्टीरिया जो संक्रमण से बचाती हैं, बचाने का काम करते हैं, ये जो व्हाइट ब्लड सेल्स होती हैं ये हमें संक्रमण से, इन्फेक्शन से बचाने का काम करती है। जो हमारे ब्लड में जो फैगोसाइट्स हैं वो एक्टिव हो गई, उनको मारने के लिए, खत्म करने के लिए वो एक्टिव हो गई। अब क्या होता है, जब ये एक्टिव होती हैं तो पायरोजन, ये ज्वर हार्मोन होता है जो कि निकलने लगता है। पायरोजन ये क्या होता है? ये ज्वर हार्मोन है जो कि जब ये एक्टिव होती हैं फैगोसाइट्स तो ये निकलने लगता है ये हार्मोन, ठीक है। अब ये हार्मोन निकलने लगा, अब क्या होगा, जब हार्मोन निकलता है तो प्रोस्टाग्लैंडिन हार्मोन बनने लगता है। अब जब ये निकलता है तो प्रोस्टाग्लैंडिन हार्मोन बनने लगता है, इनका बनना स्टार्ट हो जाता है। प्रोस्टाग्लैंडिन जो हार्मोन ये बनना स्टार्ट हो जाता है। अब जब ये प्रोस्टाग्लैंडिन हार्मोन बनना स्टार्ट हो जाता है तो ये क्या करता है, हाइपोथैलेमस में जो हमारा ताप नियामक है, यानी कि जो टेम्परेचर को रेगुलेट कर रहा है, ठीक है, उसको क्या करता है, जो हाइपोथैलेमस में ताप नियामक है उसको ये बढ़ा देता है, यानी कि अनियंत्रित कर देता है। हाइपोथैलेमस में क्या है, टेम्परेचर को हमारे रेगुलेट कर रहा है, उसको कंट्रोल करने का काम करता है, ठीक है। लेकिन जब प्रोस्टाग्लैंडिन हार्मोन बनने लगता है तो ये हाइपोथैलेमस में, हाइपोथैलेमस जो कि हमारे ब्रेन में रहता है और हमारे शरीर को ये कंट्रोल करता है, नियंत्रित करता है। तो हाइपोथैलेमस में जो ताप नियामक है, यानी कि जो टेम्परेचर रेगुलेटर है, उसको ये बढ़ा देता है, प्रोस्टाग्लैंडिन बढ़ा देना, ओके, ये बढ़ाता है यानी कि इसको अनियंत्रित कर देता है। अब चूंकि अब इसको ये अनियंत्रित कर दिया तो अब क्या होगा, जब हमारा जो टेम्परेचर रेगुलेटर है वही कंट्रोल में नहीं होता है तो क्या होता है, ताप बढ़ जाता है, यानी कि हमारे शरीर का जो टेम्परेचर है वो इंक्रीज कर जाता है, बढ़ जाता है। तो इस तरीके से ताप बढ़ता है तो फिर हमें ज्वर हो जाता है। ओके, तो ये था आपका एक जो है फ्लो डायग्राम कि किस तरीके से जो बाह्य कारक है वो हमारे ऊपर आक्रमण करता है और इस तरीके से इतनी प्रोसेसिंग होती है, उसके बाद में हमारे शरीर का तापमान बढ़ जाता है और हमको फीवर हो जाता है। ओके, तो ये तो हो गया कारण। अब हम बात करेंगे इसके प्रकार के बारे में। कई सारे होते हैं फीवर, ठीक है। तो अभी तो हम ओवरऑल फीवर की बात कर रहे हैं।
अब हम बात करेंगे इसके प्रकार के बारे, यानी कि यानी कि इसके टाइप्स कौन कौन से हैं। तो सबसे पहला है कम समय वाला, कम समय वाला यानी कि जो शॉर्ट टाइम वाला है, कम समय तक Fever रहता है, शॉर्ट टाइम तक रहता है, वो कौन कौन से हैं? तो जैसे कि आपका कोल्ड हो गया, शीत ज्वर, कोल्ड होता है तो वो थोड़े टाइम के लिए ही होता है। ओके, इन्फ्लुएंजा है, ये भी थोड़े टाइम के लिए होता है। दूसरा है टाइफाइड, ये भी थोड़े टाइम के लिए होता है, ठीक है, ये शॉर्ट टाइम Fever है। उसके बाद में दूसरा आता है आपका लंबे समय वाला, जो कि लंबे समय तक रहता है, यानी कि लॉन्ग टाइम Fever. इसमें कौन कौन सा आ जाएगा? ट्यूबरक्लोसिस है, ये लंबे समय तक रहने वाला Fever है। ये भी ट्यूबरक्लोसिस जो है ये आपका Fever में ही आता है, ठीक है। उसके अलावा AIDS, acquired immune deficiency syndrome, ठीक है, एड्स, ये भी आपका Fever की कैटेगरी में आ जाता है, यानी कि ये भी इंफेक्शन से ही होता है। फिर आता है आंतरायिक समय, आंतरायिक समय वाला मींस इंग्लिश में इसको कहते हैं इंटरमिटेंट, इंटरमिटेंट। अब इंटरमिटेंट का मतलब क्या है कि जो Fever जैसे कि चढ़ा, आज चढ़ा, फिर जो है शाम तक उतर गया, फिर कल चढ़ गया, फिर उतर गया, यानी कि Fever आ रहा है, फिर जो है कम हो रहा है, फिर ताप चढ़ रहा है, फिर कम हो रहा है, तो उसको इंटरमिटेंट कहते हैं, यानी कि कंटिन्यूटी नहीं बनी हुई है, आ रहा है जा रहा है, इस तरीके का Fever रहता है। ये इसमें आता है आपका मलेरिया, ये इस टाइप का Fever होता है, ठीक है। अगर आपने किसी को देखा होगा जिसको कभी कोल्ड हुआ है या फिर ट्यूबरक्लोसिस हुआ है या फिर मलेरिया हुआ है, तो आपको समझ में आ जाएगा कि ये जो है इसकी जो कैटेगरी है वो कौन जो है, इसमें कम समय वाला कौन सा है, ज्यादा समय वाला कौन सा है, और इंटरमिटेंट जो कि मतलब आता है जाता है, इस तरीके का होता है, कभी अधिक होता है कभी कम होता है। फिर उसके बाद में अब हम बात करेंगे कि ज्वर के दौरान जो चयापचयी अंतर होता है, यानी कि जो हमारा मेटाबॉलिक रेट है उसमें क्या चेंजेस आते हैं ज्वर के दौरान, तो उसको हम यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं कि क्या-क्या चेंजेस आते हैं मेटाबॉलिज्म में। ओके, ज्वर के दौरान चयापचयी अंतर, ठीक है, मेटाबॉलिज्म में इसकी बात है, चयापचयी का मतलब है। तो अब देखिए, जब भी आपका शरीर का ताप बढ़ता है तो प्रत्येक डिग्री सेल्सियस ताप बढ़ने के साथ हमारे शरीर का जो बुनियादी चयापचयी दर है, बुनियादी चयापचयी दर का मतलब हुआ बेसल मेटाबॉलिक रेट, जिसे कि हम इंग्लिश में बोलते हैं BMR, ओके, शॉर्टकट में, और इसको बोलते हैं बेसल मेटाबॉलिक रेट, और हिंदी में इसको कहते हैं बुनियादी चयापचयी दर। ओके, तो ये होता है। तो जैसे हमारे शरीर का ताप बढ़ता है तो प्रत्येक डिग्री सेल्सियस के साथ, प्रत्येक डिग्री सेल्सियस जब हमारा ताप बढ़ता है तो उसके साथ में जो BMR है वो कितना 13% बढ़ जाता है। यानी कि प्रत्येक डिग्री सेल्सियस जो हमारे शरीर का ताप बढ़ रहा है उसके साथ में हमारे शरीर का जो BMR है वो 13%, 13% वो बढ़ जाता है, इंक्रीज कर जाता है। और अगर हम फॉरेनहाइट की बात करें तो प्रत्येक डिग्री फॉरेनहाइट के साथ में ये 7% होता है, यानी कि BMR जो होता है फॉरेनहाइट में 7% होता है। ठीक है, ये प्रत्येक डिग्री के साथ में हमारे ताप के साथ में जो हमारा BMR में इंक्रीमेंट हो रहा है, बढ़ रहा है, तो वो 13% और 7% होता है। ठीक है, ये हो गया। फिर इसके बाद में अब आता है कि जब बेचैनी होती है, रेस्टलेसनेस होती है, तो उसके कारण भी BMR बढ़ जाता है और कैलोरी की आवश्यकता भी पड़ती है। यानी कि और किसके कारण होता है, बेचैनी के कारण भी BMR बढ़ जाता है। रेस्ट लेसनेस, इसके कारण भी BMR इंक्रीज होता है। और जब BMR इंक्रीज होता है तो फिर कैलोरी की आवश्यकता पड़ती है। फिर नेक्स्ट क्या है कि ग्लाइकोजन और जो एडिपोज ऊतक हैं, एडिपोज टिश्यू हैं, उनका भंडारण भी कम हो जाता है। जो हमारे शरीर में ग्लाइकोजन स्टोर रहता है और जब भी हमें कैलोरी की जरूरत पड़ती है, जो कि हमारा मान लीजिए कार्बोहाइड्रेट जो हम ले रहे हैं, जो भोज्य पदार्थ ले रहे हैं, उससे जो हमें कार्बोहाइड्रेट मिल रहा है, जिससे कि हम एनर्जी ले रहे हैं, अगर उससे हमारा जो है, हमारा जो भी हम भोज्य पदार्थ ले रहे हैं उससे हमारी कैलोरी की नीड, आवश्यकता फुलफिल नहीं हो पाती है, नहीं पूरी हो पाती है, तो हमारे शरीर में जो ग्लाइकोजन स्टोर रहता है वो ग्लूकोज में टूट करके हमको एनर्जी प्रदान करता है। तो और जो एडिपोज टिश्यू हैं जो कि हमारे स्किन के नीचे होते हैं एडिपोज टिश्यू, वो भी क्या करते हैं, जब भी अगर हमारी इससे कार्बोहाइड्रेट से, प्रोटीन से, इनसे जब नहीं पूरी हो पाती तो जो एडिपोज टिश्यूज हैं, यानी कि ये भी फैट हैं, फैट का स्टोरेज यहाँ पर होता है इन ऊतक में जो हमारे स्किन के जस्ट नीचे होता है, तो इन ऊतक में जो है फैट स्टोर रहता है और जब हमारी नीड कार्बोहाइड्रेट प्रोटीन से नहीं पूरी हो पाती है देन क्या होता है, ये फैट जो है टूट करके हमें एनर्जी प्रदान करते हैं, यानी कि ऊर्जा प्रदान करते हैं। तो अब क्या होता है, ज्वर के समय क्या होता है, जो ग्लाइकोजन है, ग्लाइकोजन और एडिपोज टिश्यू दोनों का भंडारण स्टोरेज कम हो जाता है। ऊतक इन दोनों का ही भंडारण कम हो जाता है, यानी कि हमारे शरीर में स्टोर रहते हैं, जब हमें जरूरत पड़ती है तब ये इनका उपयोग किया जाता है, इनका जो है भंडारण कम हो जाता है, डिक्रीज हो जाता है। ओके, और क्या होता है, प्रोटीन टूटने लगता है, प्रोटीन टूटता है। ओके, क्योंकि हमारे शरीर का टेम्परेचर बढ़ता है, टेम्परेचर बढ़ता है तो हमें ज़्यादा एनर्जी की जरूरत पड़ती है, ज़्यादा एनर्जी की जरूरत पड़ती है तो कार्बोहाइड्रेट्स अगर नहीं मिल पा रही तो प्रोटीन भी टूटने लगता है, तो प्रोटीन टूटने लगता है, जिससे क्या होता है, प्रोटीन का कैटाबॉलिज्म होता है। और इससे क्या होता है, जब प्रोटीन का कैटाबॉलिज्म होता है यानी कि प्रोटीन टूटता है तो किडनी पर भार बढ़ जाता है, यानी कि किडनी का काम बढ़ जाता है, काम इंक्रीज कर जाता है जब प्रोटीन टूटने लगता है। ओके, ये हो गया। अब पसीना और जो अवशिष्ट पदार्थ के अधिक निकलने के कारण पानी की कमी भी बढ़ जाती है, क्योंकि ये अब क्या होता है, ज्वर में आपने देखना होगा पसीना भी निकलता है और जो भी वेस्ट मटेरियल है हमारे शरीर से वो भी निकलते हैं, तो उसकी वजह से पानी की कमी भी बढ़ जाती है, पानी कम हो जाता है हमारे शरीर में। ये सारे ज्वर में क्या-क्या होता है वो चीज है, पानी भी कम हो जाता है और सोडियम और पोटेशियम भी अधिक निकलता है, जो कि ये हमारे इलेक्ट्रोलाइट्स हैं, सोडियम और पोटेशियम ये भी हमारे शरीर से अधिक निकलता है, जिससे इनकी भी कमी हो जाती है, यानी कि ये इलेक्ट्रोलाइट की भी कमी हो जाती है, पानी की भी कमी हो जाती है, प्रोटीन टूटने लगता है, किडनी का काम बढ़ जाता है और ये सारी चीजें हो जाती हैं। तो ये ज्वर के दौरान जो मेटाबॉलिज्म में चेंजेस आता है, अंतर होता है, वो ये सारी चीजें हैं। ठीक है, तो ये जनरल है, ये आपको पता होना चाहिए। तो अब जो हम यहाँ पर BMR की बात कर रहे हैं तो वो देख लेते हैं कि वो होता क्या है। ठीक है, आप लोगों को ये लग रहा होगा कि बार-बार हम BMR, BMR बोल रहे हैं, अगर आपने वैसे पढ़ा होगा, लेकिन फिर भी BMR होता क्या है उसको जान लेते हैं। तो BMR क्या है? Basal Metabolic Rate यानी कि बुनियादी चयापचयी दर। ये क्या है? जो हमारा शारीरिक या फिर मानसिक आराम के दौरान प्रत्येक इकाई समय में होने वाली ऊर्जा की खर्च की दर है। यानी कि जब भी हम आराम कर रहे होते हैं उस टाइम पर जो हमारा शारीरिक और मानसिक, मतलब हम शारीरिक रूप से भी आराम कर रहे हैं और मानसिक रूप से भी आराम कर रहे हैं, दोनों तरीके जब हम आराम कर रहे होते हैं तो प्रत्येक इकाई समय में जितनी ऊर्जा खर्च हो रही है, यानी कि जितने एनर्जी का एक्सपेंडिचर हो रहा है, उसी दर को Basal Metabolic Rate कहा जाता है। ठीक है, यानी कि आराम के अगर सिंपल शब्दों में बोलें तो आराम के समय खर्च होने वाली ऊर्जा, ये सबसे मिनिमम होता है Basal Metabolic Rate. ठीक है, ये सबसे मिनिमम होता है क्योंकि जब हम आराम कर रहे होते हैं तो उस टाइम पर सबसे कम ऊर्जा की जरूरत पड़ती है। ठीक है, तो ये हो गया BMR के बारे में। अब हम आएँगे इस पर कि इसमें आहार किस तरीके का आहार प्रदान किया जाता है। जो हमारा टॉपिक है कि आहार क्या-क्या देना होता है, तो वो हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। डाइट, आहार की बात करते हैं। तो सबसे पहले एनर्जी की अगर हम बात करें, इसमें ऊर्जा की बात करें तो ऊर्जा जो है वो लगभग 50% इंक्रीज कर जाती है। ठीक है, 50% ऊर्जा वो बढ़ जाती है इसमें, ज्वर में। और अगर जो टेम्परेचर अधिक है तो और ऊतक अधिक नष्ट हो रहे हैं, यानी कि टिश्यू जो है वो भी नष्ट हो रहे हैं, यानी कि प्रोटीन टूट रहा है, ठीक है, तो वो भी नष्ट हो रहे हैं और हमारा शरीर का टेम्परेचर भी बढ़ रहा है, तो जो ऊर्जा की रिक्वायरमेंट है वो 50% बढ़ जाती है। अब चूँकि जैसा मैंने बताया कि बेचैनी के समय भी ऊर्जा की आवश्यकता बढ़ जाती है। अब प्रारंभ में क्या होता है, स्टार्टिंग में तो 600 से 1200 किलो कैलोरी रोज जो रोगी है वो ले पाता है, लेकिन जो है धीरे धीरे इसको बढ़ाना चाहिए। स्टार्टिंग में क्या होता है कि जो जिसको भी ज्वर की प्रॉब्लम है, तो जिसको भी Fever है, तो अधिक होता है तो वो ज़्यादा ले नहीं पाता, ज़्यादा खा नहीं पाता है, तो वो केवल 600 से लेकर के 1200 किलो कैलोरी ही ले पाता है, लेकिन इसको इंक्रीज करने की जरूरत होती है। ठीक है, फिर उसके बाद में आता है दूसरा प्रोटीन।
तो प्रोटीन की अगर हम बात करें तो बुखार अगर लंबे समय से है तो 100 ग्राम लगभग प्रोटीन देना चाहिए, ठीक है। क्योंकि आप देखिए, जैसा मैंने बताया कि कार्बोहाइड्रेट से जब उसकी ऊर्जा कंप्लीट नहीं हो पाती है तो फिर वो प्रोटीन टूटने लगता है और वो ऊर्जा प्रदान करने की कोशिश करता है, क्योंकि प्रोटीन से भी कैलोरी मिलती है, ठीक है। तो अब क्या होता है, जब अगर कार्बोहाइड्रेट से नहीं मिलेगा, प्रोटीन से लेगा, तो अधिक प्रोटीन की जरूरत पड़ेगी। तो अगर बुखार लंबे समय तक है देन 100 ग्राम प्रोटीन की जरूरत पड़ती है, देना चाहिए, ठीक है। और कैलोरी भी अच्छी मात्रा में देना चाहिए, जिससे कि जो प्रोटीन है वो अपना काम कर सके, ना कि वो ऊर्जा प्रदान करने का काम करे। तो ये हो गया। और इसके लिए आप जो है अधिक प्रोटीन वाला पेय पदार्थ भी दिया जा सकता है। प्रोटीन देना है तो अधिक प्रोटीन वाला पेय पदार्थ भी दिया जा सकता है प्रोटीन की कमी को फुलफिल करने के लिए। उसके बाद में आ जाता है कार्बोहाइड्रेट, सी एच ओ। यहाँ पर मैं डिटेल नहीं लिख रही हूँ, carbohydrate C H O means carbohydrate ही होता है, ठीक है। तो कार्बोहाइड्रेट में क्या है, कार्बोहाइड्रेट के द्वारा जो ग्लाइकोजन की कमी को पूरा किया जा सकता है। जो मैंने बताया था ग्लाइकोजन का जो स्टोरेज है वो कम होने लगता है, तो कार्बोहाइड्रेट अगर दिया जा रहा है तो ग्लाइकोजन की कमी को पूरा किया जा सकता है। अब जो ग्लूकोज है वो जल्दी अवशोषित हो जाता है, जल्दी एब्जॉर्ब हो जाता है, इसीलिए इसे दिया जाता है। इसमें आपने देखा होगा कि ज्वर में क्या दिया जाता है, ग्लूकोज। क्यों दिया जाता है? क्योंकि ये जल्दी अवशोषित हो जाता है। क्या होता है, ये जल्दी अवशोषित हो जाता है, यानी कि एब्जॉर्ब हो जाता है। ये तुरंत इंस्टेंट एनर्जी देता है, यानी कि जैसे ही आप ग्लूकोज लेते हो तुरंत ही एनर्जी देता है, क्योंकि इसमें सिर्फ और सिर्फ कार्बोहाइड्रेट होता है, सिर्फ ग्लूकोज होता है, ग्लूकोज जो कि कार्बोहाइड्रेट है, ठीक है। तो ये तुरंत एनर्जी प्रोवाइड करता है, इसी वजह से उसमें Fever में ग्लूकोज दिया जाता है, ग्लूकोज वाटर कहा जाता है देने के लिए, और ये जल्दी अवशोषित भी हो जाता है। फिर उसके बाद में आते हैं वसा पर, फैट की बात करते हैं। तो वसा भी देना चाहिए, क्योंकि मैं जैसा मैंने बताया कि जो एडिपोज टिश्यू हैं वो भी, उनका भी स्टोरेज कम होने लगता है, तो वसा भी देना चाहिए। लेकिन जो तले हुए और अधिक वसा जैसे कि पेस्ट्री वगैरह है, ये नहीं देना चाहिए, क्योंकि ये पाचन में बाधा उत्पन्न करेंगे, ये डाइजेशन में प्रॉब्लम क्रिएट करेंगे। इसलिए जो वसा है ये पर्याप्त देना चाहिए, ना बहुत अधिक ना बहुत कम, जितनी रिक्वायरमेंट है बस उतनी ही देनी चाहिए। उसके बाद में खनिज तत्वों की बात करें, यानी कि मिनरल्स की अगर हम बात करें, खनिज तत्व मिनरल्स की बात करें तो मिनरल्स में जो है पर्याप्त मात्रा में नमक भी देना चाहिए, जैसे कि हमने बताया कि सोडियम और पोटेशियम ये भी कम होने लगता है क्योंकि ये इलेक्ट्रोलाइट्स है, पसीना वगैरह अधिक निकल रहा है, ठीक है। तो क्या होता है कि इलेक्ट्रोलाइट्स की कमी होने लगती है तो पर्याप्त मात्रा में नमक भी देना चाहिए। और दूध है, नमकीन, जूस, सूप, मीट सूप आदि के माध्यम से नमक दिया जा सकता है। ऐसा नहीं है कि आप एज सच नमक दे दो, इस तरीके से नहीं, बल्कि दूध में होता है जो है सोडियम होता है तो दूध आप दे सकते हो, नमकीन जूस दे सकते हो, सूप दे सकते हो, दूध दे सकते हो, नमकीन जूस दिया जा सकता है, सूप दिया जा सकता है, मीट का सूप दिया जा सकता है, जो नॉनवेज है वो ले सकते हैं। तो इस तरीके से जो है नमक को दिया जा सकता है। उसके बाद में हम बात करते हैं विटामिन की। विटामिन की बात करते हैं यहाँ पर कि विटामिन में क्या-क्या देना होता है। तो विटामिन की बात करें तो विटामिन में विटामिन ए, सी और बी कॉम्प्लेक्स, इनकी आवश्यकता बढ़ जाती है, इनकी जो आवश्यकता है वो बढ़ जाती है, विटामिन ए, विटामिन सी और विटामिन बी कॉम्प्लेक्स। ओके, इसके अलावा एंटीबायोटिक और जो दवा है वो क्या करते हैं, बी कॉम्प्लेक्स विटामिन के निर्माण को उनमें बाधा उत्पन्न करते हैं। जब भी Fever होता है तो फिर हम एंटीबायोटिक तो लेते ही लेते हैं, तो एंटीबायोटिक लेंगे तो और जो भी दवा खा रहे हैं तो वो क्या करते हैं, जो बी कॉम्प्लेक्स विटामिन है उनके निर्माण में बाधा उत्पन्न करते हैं, उनमें हिंड्रेंस पैदा करते हैं। तो इसीलिए इन विटामिन्स की सप्लीमेंट जरूरत होती है, इनके सप्लीमेंट की, विटामिन बी कॉम्प्लेक्स के सप्लीमेंट की जरूरत पड़ती है, सप्लीमेंट की जरूरत पड़ती है। सप्लीमेंट का मतलब है बी कॉम्प्लेक्स है तो वो हम टैबलेट के फॉर्म में लेते हैं, तो वो लिया जा सकता है। उसके बाद में आता है तरल पदार्थ। तरल पदार्थ की बात करें यानी कि लिक्विड की बात करें तो अगर हम लिक्विड की बात करें तो चूंकि पसीना बहुत ज़्यादा निकलता है तो उससे क्या होता है, तरल पदार्थ की भी आवश्यकता बढ़ जाती है। इसके अलावा जो वेस्ट मटेरियल है यानी कि जो अवशिष्ट पदार्थ हैं वो भी शरीर से बाहर निकालने के लिए पर्याप्त मात्रा में यूरिन का भी बनना जरूरी होता है, ठीक है। तो इसलिए अब चूंकि अगर हमारा हम पानी कम लेंगे, लिक्विड कम लेंगे, चाहे वो पानी के फॉर्म हो या फिर अदर फॉर्म में हो, अगर हम लिक्विड कम लेंगे तो हमारे शरीर से जो वेस्ट प्रोडक्ट हैं, जो वेस्ट मटेरियल हैं, अवशिष्ट पदार्थ हैं, वो हमारे शरीर से बाहर नहीं निकल पाएंगे और शरीर से बाहर नहीं निकल पाएंगे तो वही प्रॉब्लम क्रिएट करेंगे। तो इस वजह से जो है तरल पदार्थ की जरूरत पड़ती है।
अब कितना Fever में रोज लगभग 2500 ml से लेकर के 5000 ml आवश्यक होता है, यानी कि इतना लेना चाहिए। 2500 से 5000 ml यानी कि ढाई से पाँच लीटर इतना लेना चाहिए। अब इसमें आप कुछ भी ले सकते हो, कोई पेय पदार्थ ले सकते हो, जैसे ग्लूकोज वाटर ले ही रहे हैं, सूप ले रहे हैं, फल का जूस ले रहे हैं, दूध ले रहे हैं, पानी ले रहे हैं, तो ये सारी चीजें आपके लिक्विड में ही आ जाएंगी, यानी कि लिक्विड की भी जरूरत पड़ती है। अब चूंकि आसान पार्ट, अब जो जब Fever होता है तो चूंकि इन्फेक्शन हो रहा है तो इम्यूनिटी हमारी लो हो ही रही है, कमजोर हो गया है हमारा शरीर, तो उसमें जो है हमें ईज ऑफ डाइजेशन चाहिए। क्या चाहिए हमें? चाहिए ऐसे खाद्य पदार्थ हों जिन्हें हम इजीली डाइजेस्ट कर सकें। ईज ऑफ डाइजेशन की जरूरत पड़ती है Fever में। ओके, ईज ऑफ डाइजेशन का मतलब कि आसान से हम पचा सकें जो भी हम खा रहे हैं। तो इसमें आपको क्या लेना है, ब्लैंड डाइट लेनी है। ब्लैंड डाइट, ब्लैंड डाइट का मतलब है इसमें कोई भी मसाला नहीं होता है। ब्लैंड डाइट का मतलब है ये बिना मसाले वाली डाइट लेनी है जिसमें कोई भी मसाला ना हो, उसे ब्लैंड डाइट बोलते हैं। ठीक है, बिना मसाले की यानी कि ब्लैंड डाइट लेनी है और आसानी से और जल्दी पचने वाला भोज्य पदार्थ लेना है। ऐसा भोज्य पदार्थ लेना है जो कि आसानी से पच जाए, आसानी से और जल्दी से। और भोजन जो है सॉफ्ट, नरम और नियमित गाढ़ापन लिए हुए होना चाहिए। ठीक है, यानी कि सॉफ्ट, नरम हो और नियमित गाढ़ापन लिए हो, यानी ये नहीं कि सिर्फ आप लिक्विड ही लेते चले जा रहे हो, उसके साथ साथ में आप सेमी जो है लिक्विड भी ले सकते हो, जैसे जैसे क्योंकि जो सेमी लिक्विड होगा, जैसे बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है तो लिक्विड से स्टार्ट किया जाता है, उसके बाद में उसको सेमी लिक्विड में कन्वर्ट किया जाता है, यानी कि सेमी सॉलिड आप बोल सकते हो, सेमी सॉलिड या सेमी लिक्विड बोलो तो सेमी सॉलिड का मतलब है कि जिसमें जो कि ना ही लिक्विड के फॉर्म में होगा ना ही सॉलिड के फॉर्म में होगा। ठीक है, तो उसको लिया जा सकता है, उससे क्या होता है वो आसानी से पचाया जा सकता है। और इसके अलावा ये तो हो गया कि आसानी से पचाने वाले ऐसे भोजन लेने चाहिए। और भोजन में जो अंतराल होना चाहिए, भोजन में अंतराल की अगर हम बात करें कि जो हम भोजन ले रहे हैं ज्वर के समय, तो उसमें दो से तीन घंटे, के अंतराल पर भोज्य पदार्थ लेते रहना चाहिए। दो से तीन घंटे के अंतराल पर भोज्य पदार्थ लेते रहना चाहिए और कम मात्रा में, यानी कि थोड़ा थोड़ा लेना चाहिए। थोड़ा थोड़ा लोगे तभी आप दो से तीन घंटे में ले पाओगे, कम मात्रा में लेना चाहिए। और जैसे जैसे सुधार हो रहा है वैसे वैसे भोजन की मात्रा को बढ़ाया जा सकता है। पहले आप कम लोगे, उसके बाद जैसे जैसे सुधार हो रहा है तो भोजन की मात्रा को धीरे धीरे बढ़ाते जाना चाहिए। भोजन की मात्रा को बढ़ाना सुधार के साथ। ओके, तो ये हो गया। ये जो जनरल अभी हम Fever की बात करें, यानी Fever में इसमें कम समय वाला, यानी कि short time fever, long time fever, intermittent fever, सारे Fever का ये कॉमन है कि क्या-क्या चीजें जरूरत होती हैं, किन न्यूट्रिएंट्स की जरूरत होती है, क्या कमी हो जाती है, किस चीज की हमें ज्यादा जरूरत होती है, किन, किन की हमें पर्याप्त मात्रा में जरूरत होती है। तो ये ओवरऑल Fever, हर एक सारा Fever इसके अंदर आ गया। ठीक है, इसके बाद में हम अब पर्टिकुलर Fever की बात करें, जैसे कि टाइफॉइड हो गया, उसमें क्या-क्या चीजें लेनी चाहिए, वो क्या होता है। उसके बाद में अल्सर की बात करेंगे। ठीक है, तो जो जो हमारे कोर्स में है, यानी कि जो हमारे सिलेबस में है, वो हम डिस्कस करेंगे। Fever हो गया, इसके बाद में हम नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक होगा वो टाइफाइड हो गया। उसमें हम बात करेंगे टाइफॉइड किस तरीके से फैलता है, कौन सा बैक्टीरिया इसके लिए उत्तरदायी होता है, इसके लक्षण क्या होते हैं, इसके आहार के सिद्धांत कौन-कौन से हैं टाइफाइड के लिए, तो ये सारी चीजें हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए फिर ये हो गया हमारा Fever. और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ में, दोस्तों के साथ में शेयर करना ना भूलें। ज़रूर से ज़रूर इसको शेयर करें। ओके, ये काफ़ी दिनों बाद हम आप लोगों के साथ में वीडियो शेयर कर रहे हैं, अच्छा लग रहा है शेयर करते हुए, क्योंकि काफ़ी दिन हो गया ये हमें शेयर करते हुए, एक महीने से ज़्यादा हो रहा है। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो हमारा पसंद आया होगा और इससे अगर आपको समझ में आया हो, जो भी हमने समझाने की कोशिश की है यहाँ पर डाइट के बारे में और Fever के बारे में, तो उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। अगर नहीं समझ में आया होगा है कुछ भी, तो आप कमेंट के थ्रू हमें जो है अपनी क्वेरी भेज सकते हो, हम देखेंगे और उसको आपको समझाने की कोशिश करेंगे। चलिए फिर इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करिएगा, शेयर जरूर करिएगा, और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करिए ज़्यादा से ज़्यादा। Okay, thank you so much.